ওয়াকফ সম্পত্তিতে হাত দিলে মুসলমানরা বসে থাকবে না। সোমবার বহরমপুরে মুর্শিদাবাদ জেলা জমিয়তে উলামার মজলিসে মুন্তাজিমার অধিবেশনে বক্তব্য রাখতে গিয়ে এই মন্তব্য করেছেন রাজ্য জমিয়তের সভাপতি তথা রাজ্যের মন্ত্রী মাওলানা সিদ্দিকুল্লাহ চৌধুরী। তিনি বলেন, ব্রিটিশরা কখনো ওয়াকফ সম্পত্তি ও মন্দিরের সম্পত্তিতে হাত দেয়নি, কিন্তু বিজেপির নেতৃত্বাধীন কেন্দ্রীয় সরকার এই সম্পত্তিতে হাত দিতে চাইছে। ওয়াকফ সম্পত্তি মুসলমানদের পৈতৃক সম্পত্তি। কেউ এই সম্পত্তি ছিনিয়ে নিতে চাইলে মুসলমানরা জান দিয়ে লড়াই করবে, গণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে দেশ জুড়ে আন্দোলন করবে। উপস্থিত ছিলেন জেলা জমিয়তে উলামার সভাপতি মাওলানা বদরুল আলম, সেক্রেটারি মুফতি রাইহানুল ইসলাম, মাওলানা নিজামুদ্দিন বিশ্বাস, মাস্টার মাইনুল ইসলাম প্রমুখ।
वक्फ बिल है, इसके बारे में
देखिए, वक्फ बिल जो है ये जमहूरियत और डेमोक्रेसी के ख़िलाफ़ है। ये बिल वो अपनी ताकत के बलबूते पर लाना चाहते हैं, इसको हम विरोध करते हैं। एक हफ्ता पहले कैबिनेट मीटिंग थी दस तारीख को, हमारे honourable chief minister Mamata Banerjee से हमने पूछा तो उन्होंने बताया पार्लियामेंट में जॉइंट पार्लियामेंट्री कमेटी हम लोगों ने चाहा है और वहाँ कल्याण बनर्जी और नदीमुल हक दो आदमी को हमने वहाँ रखा है। इस विरोध के, इस बिल के ख़िलाफ़ वो बातचीत करेंगे और बंगाल से हमारा ओपिनियन विरोधिता में हम भेज देंगे। इसमें कोई कंसीडर नहीं है, ये बहुत ख़राब बात है, सेंसिटिव का मसला है, इसमें हम नहीं चाहते। और अब तक मुसलमानों का ओपिनियन के लिए पचास लाख वो ओपिनियन चाहते थे, तीन करोड़ बीस तीस लाख ओपिनियन चला गया कि हम लोग वक़फ़ का मरकज़ का ये बिल हम लोग फेंक देते हैं। अब अगर दिल्ली गवर्नमेंट हुकूमत चाहेगी तो उस विरोध में ज़बरदस्त लड़ाई हो जाएगी, पब्लिक लोग सड़क पर उतर जाएंगे, बंगाल में बहुत बड़ा आंदोलन चलेगा। एक इंच के लिए हम लोग इसको बर्दाश्त नहीं करेंगे।
आगजनी की बात कर रहे हैं, अगर वक्फ बिल के विरोध में गए तो क्या ये बंगाल में कोई वैंडलिज्म इस तरह की?
हाँ। हाँ। नहीं नहीं नहीं, आग का मतलब यह है कि एक शांत चीज़ को अशांत बनाते हैं, यही है आग। मुसलमान खामोश हैं, चिल्लाएंगे, सड़क पर उतरेंगे, उसका मतलब थोड़ी है कि तोड़ना फोड़ना नहीं होगा, पब्लिक जमा होगा। कलकत्ता में दस लाख आदमी का हम लोग प्रोग्राम करेंगे, पूरी दुनिया देखेगा, सब सब थू थू करेंगे, यह है पब्लिक होगा ऐसे।
और बीएसएफ के बारे में कह रहे थे बॉर्डर।
देखिए।